सो हेलो दोस्तों कैसे हूँ आप सभी लोग स्वागते आपका मोईजीन चानल में आज हम बात करने वाले ड्राइगन बॉल के 97 एपिसोड में अब तक यह एपिसोड कैसे चल रहे है वो नीचे कमेंट कर दो आप एक प्यारा सा लाइक भी ठोक दो क्योंकि मुझे मोटिवेश तो दोस्तों अब तक हमने इस एपिसोड में देखा है जहां पर क्रेलिन वर्सेज गोकु की फाइट चल रही है जहां गोकु क्रेलिन के उपर हावी पढ़ते हुए दिख रहा है और कभी क्रेलिन गोकु के उपर हावी पढ़ते हुए दिख रहा है इस तरह से मैच कंटिन प्लाइब कर पाएगा लेकिन गोगों सिंपलिस साइड होता है और एक अपने जोर के हाथ मार देता है क्रेलिन के गरदन पर जिससे गर जाता है जहां को लगता है कि ये इतना जादा फास्ट भाग रहा है जिससे ये किसी को नजर ही नहीं आ रहा है वहाँ पर क्रेलिन को भी वह नजर नहीं आता है और अचानक से क्रेलिन के सामने गोकु आ जाता है उसको जीब दिखाता है और उसको कंटिनियोस आठ भू से मारता है और एक जोर की लाद हो रही है अब हम देखते हैं पपाया होस्पिटल के अंदर जहां पर यामचा सुन रहा है रेडियो के जर्ण यह कि अभी मैच होने वाली है टियान वर्सस गुकु की जहां हम देखते हैं कि नर्स आ रही है टियान के रूम की तरफ जहां वो आती है और वो दोर खटट खट तबी हम देखते है कि यामचा ने छलांग लगा दी है और वो बाहर चले गया है जैसे ही नर्स अंदर आती है और यामचा आमचा करके पुकारती है तो नर्स को देखने को मिलता है कि बेड़ के उपर कोई है यही नहीं अब हम देखते हैं इस पपाया आइलेंड के उपर जहां मैच होने वाली है और इतना ज़ादा क्राउड आ चुका है जो कि दूर दूर से आय हुए लोग है जो इस मैच की फाइनल देखने के लिए ही आय हुए है तभी ये सारे लोग बाते ही कर रहे है कि मैंने 5 साल पहले इ उन्हें दे रहा है वो इदर उदर टीवी को कान लगाते है और तभी वहाँ पर टर्टल कह देता है कि बहुत हो गया अभी हमारी मैच है अभी हमें जाना है जहां मास्टर रोशी उसके उपर चिल्ला भी देते है तभी गोकु और क्रेलिन देखते है बाहर जहां उन्हें सारा क्राउड और बहुत सारा ट्राफिक जहां करेलिन कहता है गोकु से यह लोग तुमारी मैच देखने को आया है तो गोकु तुम इन लोगों को निराश नहीं कर सकते जहां गोकु कहता है कि हां मैरा बच दूंगा अर्फी हम देखते हैं डोर खुलता है बुलमा और दोनों ब्लश करने लगती है और बताती नहीं है और ये दोनों बाते ही कर रही है कि उरा और उलॉंग कहां पर है जहां ये दोनों बता देती है क्रेलिन को कि वह दोनों गये हैं हमारे लिए फ्रंट रो की सीट पकड़ने के लिए जहां हम देखते हैं जहां लोग खड़े है वहाँ पर एक बड़ा सा लाल वाला राक्षस खड़ा हुआ है जो कि कहता है कि ये सर्कल के अंदर सिर्फ मेरी जगा होने वाली है जहां वो वहाँ के लोगों को डराता भी है तभी एक लड़का उस सर्कल के अंदर आता है तभी यहाँ पर उलॉंग जो है वो कहता है कि यहाँ पर नहीं आ सकते तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है तो वो रोने लगता है जहाँ पर उलॉंग जो है वो कहता है कि ठीके ठीके तुम यहाँ पर रुख सकते हो तबी हम देखते है पीछे से एक बड़ा सा मंकी आ चुका है जो कि और कोई नहीं है वो है उरा जो कहती है कि क्या मैं यहाँ पर सीट पकड़ सकती हूँ जहाँ पर यह पिगल जाता है और कहता है कि ठीक है ठीक है और तबी यह दोनों नॉर्मल फॉर्म में भी आ जाते है जह हमारा पैर अभी कैसा है यामचा कहता है कि अभी ठीक तो नहीं है फिर मैं यह मैं देखने वाला हूँ अब हम देखते हैं होटल के अंदर जहाँ पर टियान बैठा हुआ है और अपने आप से ही बाते कर रहा है जहाँ पर उसे मास्टर ओशी के बाते याद आ रही है कि बाहर देख रहे हैं जहाँ पर यह मास्टर शिन जो है यह चैंजी से कहते हैं कि इतना टाइम यह क्यों लगा रहा है पहले तो कभी लेट नहीं होता था आज क्यों लेट हो रहा है तभी वो कहता है चैंजी से कि चैंजी जाओ और उसे बुला के लाओ जहाँ पर चैंजी कि टियान जाने का वक्त हो चुका है जहां पर टियान आखे कोलता है और इसके साथ चलने लगता है अब हम इधर देख रहे हैं गोकु को जो की कपड़े पहन चुका है और वह यह भी कहता है कि अब मैं रेडी हूँ तभी हम देखते हैं कि लॉंच को चीक आ चुकी है जो कि नॉर्मल लॉंच से खुंखार लॉंच बन चुकी है और वह कहती है कि बहुत हो चुका हम लेट हो जाएंगे चलो जल्दी चलते हैं अब हम इधर मैच के जगह पर देख रहे हैं जहां पर धेर सारा क्राउड आ चुका है तभी वहां लॉंच कोक पीती है और उसको जहां पर मास्टर रोशी उसे समझाते है कि कूल डाउन बच्चा कूल डाउन और तभी मास्टर रोशी की नजर पढ़ जाती है मास्टर शिन के उपर जो कि तेली पैटरी से दोनों बात कर रहे हैं पहले मास्टर शिन कह देता है मास्टर रोशी से तुम बिलकुल भी अच तो हो जाती है लेकिन लास्ट में मास्टर रोशी चिल्ला देते हैं कि नहीं मैं नहीं हूँ उस तरह से तभी वहां मास्टर रोशी चिल्ला देते हैं जोर से जहां पर यामचा कहता है कि तुम किस से बात कर रहे हो जहां मास्टर रोशी कहता है कि नहीं मैं ऐसी ही अपने मार देता है और रेडी होता है और बहुत ही जयादा हमें खूंखार नजर भी आ रहा है अब गोकूब बाहरं आता है जहां पर धिरे ‌दिल अधिक तबी वहाँ Krillin आ जाता है जो कि Goku को आवाज देता है लेकिन Goku उसकी तरफ नहीं देखता अभी घुस्से से वो इधर उधर देख रहा है तबी वहाँ हम TN को भी देख रहे है जो कि जल रहा है घुस्से से और फिर announcement करता कह देता है कि भाई सबसे पहले हमारी आज के match का है फाइटर टियान जो कि बहुत अच्छे से लड़ता है अब तक उसने बहुत अच्छे अच्छे मूज दिखाए है और वह कामी अब भी रहा है सबको हराने में तबी वह सामने आता है जहां पर मास्टर शिन उससे बात कर रहे है कि तुम कुछ भी करके इसको हरा देना और जिन्दा मच छोड़ना जहां पर तुम्हें टाव का बदला भी लेना है जहां टियान कहता है कि मैं तुम्हें निराश नहीं करूंगा मास्टर और फिर अनॉंसमेंट करता आवाज देता है कि अब हमारे सेकंड है फाइटर है गोकु तबी भागो को आ रहा होता है तो क्र क्रिलिन के साथ भी बहुत अच्छी फाइट की और अब गोकु आके खड़ा हो चुका है और बुल्मा चिला रही है गो गोकु गो उसे मजा चखाओ इधर लॉंच सिंप्ली अपनी गन निकालती है और गोलिया चलाती और कहती है कि गो गोकु गो जिसे देख यामचा और उलॉंग साथी साथ बुल्मा भी डरे हुए है और वो कहते है कि यह बहुत ज़्यादा अम्बैरेसिंग भी है तभी यह लोग देखते है कि वहाँ पर मास्टर ओशी खड़े है जो कि गायब हो चुके है जो मास्टर ओशी क्राउट से निकलते है और सीधा क्रेलिन के पास सब्सक्राइब जोकी मास्टर शीन कहते हैं यह बच्चा जो है जिसने मिस्टर टाव को हरा है जो भी की मेरा भाई था जो जैसा भी था लेकिन बहुत अच्छा था जिसको एक बच्चा हरा यह तो नामुम्किन सा है इस वज़े से टाव को उसे मार नहीं होगा इतना कैकर ये मैच स्टार्ट होती है जहां पर गोकु भी रेडी होता है और टियान भी रेडी होता है जहां सबसे पहले गोकु भाग के आता है और टियान को मारने की कोशिश करता है जहां टियान को लगता नहीं है टियान भी डिफिट कर रहा है वहां गोकु भी डिफिट करते हुए गोकु आके सीधा स्टेज के अंदर धस जाता है जहां ये लोग बहुत जादा खौफ में भी है जहां मास्टर शिन देखी रहे है तब ही गोकु निकल आता है यामचा और बुलमा कहते भी है कि हाँ गोकु आ चुका है जहां लॉंज भी कहते है कि I knew भी मास्टर रोशी कहते है कि हाँ इस बच्चे ने बहुत ही अच्छी से ट्रेनिंग कर ली है जो कि आता है और भागते हुए ट्यान को मारने के लिए आगे बढ़ता है जहां पर वो गायब हो जाता है अब अनॉस्मेंट करता कहता है कि गोकु ने फिर से वो मूव अपना ली है जहां पर हमें गो गोकु को जो कि एक तरह से वो बीन बैंक को पंच नहीं मारते है उस तरह से फाइट करते जा रहा है गोकु को जहां पर गोकु को बहुत ही जोर से लग चुकी है कंटिनियोस वो मारे जा रहा है रूकने का नाम ही लही ले रहा है जहां पर टियान आखरी का एक मुका मारता और जिससे गोकू नीचे गिर चुका है अब ये देख बुलमा आखे बंद कर लेती है यामचा कहता है कि गोकू तुम्हें उठना पड़ेगा इदर लॉंच भी हैरान है मास्टर शेन बहुत अच्छे से हस रहे है और तभी आता है टिया एंजो की गोकू को पकड़के उठा साथी साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना ना भूलिए मूविजिन चानल को क्योंकि आए दिन हम ऐसे इंट्रेस्टिंग और अमेजिंग कंटेंट सिर्फ और सिर्फ आपके लिए लेके आते रहते है प्राइब कर दोस्तों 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 कर